Hello guys, welcome back to YouTube channel electrical stuff for you. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि एक Ampere में कितने watt होते हैं। दोस्तों इलेक्ट्रिकल इंटरव्यू में ये सवाल जरूर पूछा जाता है और हर इलेक्ट्रिशियन को ये सवाल जरूर आना चाहिए। तो दोस्तों आज हम इसी के बारे में डिटेल में बात करेंगे। तो दोस्तों अगर हमें ये पता करना है कि एक Ampere में कितने watt होते हैं तो सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि जो पावर सप्लाई होती है वो कितने प्रकार की होती है। तो दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि एक डीसी सप्लाई होती है, एक हमारे पास सिंगल फेस एसी सप्लाई होती है और ऐसे ही एक हमारे पास 3 phase एसी सप्लाई होती है। अब दोस्तों पहले हम डीसी सप्लाई की बात करेंगे। तो दोस्तों जैसे कि आपको पता है जो डीसी सप्लाई होती है वो जो हमारे पास बैटरी होती है जिससे हम इन्वर्टर को कनेक्ट करते हैं, तो जो बैटरी में सप्लाई होती है वो डायरेक्ट करंट सप्लाई मतलब डीसी सप्लाई होती है। दोस्तों आजकल सोलर पैनल्स भी लग रहे हैं, वो भी डीसी सप्लाई को ही जनरेट करते हैं। और दोस्तों जो हमारी बैटरी या सोलर पैनल होते हैं ये नॉर्मली 12 वोल्ट या फिर 24 वोल्ट के होते हैं। तो दोस्तों अब अगर हमें डीसी सप्लाई में निकालना है कि एक Ampere में कितने watt होते हैं तो हम इस फॉर्मूले का यूज करेंगे, power equal to voltage into current. ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों जहां पर जो हमारा करंट है वो हमारे पास एक Ampere है, क्योंकि हमें एक Ampere में निकालना है कितने watt होते हैं। और जो वोल्टेज है ये यहाँ पर हम 12 वोल्ट की बैटरी मान के चलेंगे। तो दोस्तों जब हम इस फॉर्मूले में इन वैल्यूज को डालेंगे तो हमारे पास आ जाएगा कि एक Ampere में कितने watt होते हैं। तो जब हम इस फॉर्मूले में इन वैल्यूज को डाला तो ये हमारे पास आ जाता है 12 watt. तो इसका मतलब डीसी सप्लाई 12 वोल्ट में एक Ampere में 12 watt होते हैं। ठीक है दोस्तों, ऐसे ही हम सिंगल फेस एसी सप्लाई की बात करते हैं। तो आपको पता है कि आपके घरों में जो भी सप्लाई हम यूज करते हैं वो सिंगल फेस एसी सप्लाई ही होती है, जिससे हम पंखे चलाते हैं, लाइटें चलाते हैं और Power Sockets वगैरह जो भी सप्लाई हम यूज करते हैं वो सिंगल फेस की सप्लाई होती है। अब जहां पर हम जो फॉर्मूले का यूज करेंगे वो थोड़ा सा चेंज होगा डीसी सप्लाई से। तो हम इस फॉर्मूले का यूज करेंगे power equal to voltage into current into cos phi. अब यहां पर जो बी है जो वोल्टेज है, आई हमारा करंट है जो कि एक Ampere ही रहेगा और कोस फाई दोस्तों यहाँ पर पावर फैक्टर होता है। अब दोस्तों आपको पता है घरों में हमारे पास जो वोल्टेज आती है वो 220 वोल्ट होती है सिंगल फेस में। ठीक है दोस्तों, और दोस्तों जो हमारा पावर फैक्टर है मतलब कोस फाई, उसे हम 0.8 मान के चलते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इस वाले फॉर्मूले में सभी वैल्यूज को डालेंगे तो हमारे पास आ जाएगा कि एक Ampere में कितने watt होते हैं जब हम सिंगल फेस एसी सप्लाई का यूज कर रहे हैं। तो जब हम इस फॉर्मूले में इन वैल्यूज को डालते हैं तो वोल्टेज आ गई 220 एक हमारे पास करंट है और पॉइंट आठ कोस फाई है। तो जब हमने इसको कैलकुलेट किया तो हमारे पास वाटेज आ जाती है एक सौ छिहत्तर वाट। तो इसका मतलब जो हमारा एक Ampere है उसमें एक सौ छिहत्तर वाट होते हैं। बट दोस्तों अब जहां पर हमने जो सप्लाई यूज की है वो single phase AC supply use की है। अब हम बात करते हैं थ्री फेस एसी सप्लाई की। तो दोस्तों थ्री फेस एसी सप्लाई वो सप्लाई होती है जिससे हम थ्री फेस के अप्लायंसेस को रन करते हैं। जैसे कि ये हमारे पास थ्री फेस की मोटर है। अब यहाँ पर रेड, येलो, ब्लू तीनों के तीनों फेस हमने इस मोटर को दिए हैं। अब दोस्तों अगर हमें यहाँ पर पावर निकालनी है तो हम इस फॉर्मूले का यूज करेंगे, power equal to root three into voltage into current into cos phi. अब दोस्तों चेंज क्या आई, सिर्फ यहाँ पर रूट थ्री एक नया फॉर्मूले में आया है। अब दोस्तों जो हमारे पास three phase phase to phase voltage होती है वो आपको पता है 420 वोल्ट होती है। अब जो कोस फाई है वो हमारे पास सेम ही रहेगा पॉइंट आठ, और जो रूट थ्री हमने नया ऐड किया इसकी जो वैल्यू होती है वो होती है एक पॉइंट सात तीन दो। अब हमारे पास सारी की सारी वैल्यूज आ गई हैं। आपको करंट तो पता ही है कि एक Ampere रहेगा। तो अब हम पावर निकालते हैं। तो अब हम इस फॉर्मूले में इन वैल्यूज को डालेंगे तो ये आएगा रूट थ्री एक पॉइंट सात तीन दो, वोल्टेज हमारे पास चार सौ बीस आ गई है। उसके बाद जो करंट है वो एक ही है और जो पावर फैक्टर है कोस फाई वो पॉइंट आठ आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब हमारे पास ये फॉर्मूले में हमने सारी वैल्यूज डाल दी। तो जब हम इसे कैलकुलेट करेंगे तो हमारे पास पावर आ जाएगी पांच सौ बयासी वाट। इसका मतलब एक Ampere में पांच सौ बयासी वाट होते हैं जब हम थ्री फेस एसी सप्लाई की बात करते हैं। तो दोस्तों अब हमने एक Ampere में कितने वाट होते हैं तीनों सप्लाई में निकाल लिए। डीसी सप्लाई में हमें 12 वाट मिले, वहीं पर सिंगल फेस एसी सप्लाई में हमें एक सौ छिहत्तर वाट मिले और थ्री फेस एसी सप्लाई में हमें मिले पांच सौ बयासी वाट। तो दोस्तों आपने देखा कि एक Ampere में अलग-अलग वाट आ रहे हैं सप्लाई के अकॉर्डिंग। तो दोस्तों अगर आपसे इंटरव्यू में पूछा जाए कि एक Ampere में कितने वाट होते हैं तो आपको ये जरूर पूछना है कि जो सप्लाई है वो कौन सी है, वो डीसी सप्लाई है या एसी सप्लाई है। अगर एसी सप्लाई है वो सिंगल फेस है या थ्री फेस है, फिर उसके अकॉर्डिंग ही आप वोल्टेज का यूज करके निकाल सकते हो और पर्टिकुलर फॉर्मूले का यूज करके निकाल सकते हो कि एक Ampere में कितने वाट होते हैं। दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करें और ऐसे और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you guys.